तो क्या फॉर्मर टू-काइम डीवा टीवा चैंपियन करने वाली है अपने रिकाइन ब्रेव वाइंग कब वापिस आएंगे वेस्लिंग के अंदर और रोमेंज रेंज और कोगी रोग्स के दिरम्याद मैच कब होगा हेलो गाइस आप लोग देखने है रान श्बरक साउन गवले एकस्पोर्क शनलिकर के इनमेंग और आज हम बात करेंगे सबसे पहले ब्रेव वाइंग के रिकाइन के उपर के सब्सक्रों के साथ लいます मियांग को ब्रेव वेड को क्विकर को फिरा को चैंज करेंगे और ब्रेव वायंग को आधे लिका इस ने करिया लूद के और क 행ए 55ر को जिसदाए और ब्रेव वाइंग धाना है तो ए ब्रेव वाइंग कर है इसक्षा जब्लस चीर घेस बिलेग वो पहले उसी कंपणी के इंदर फोरां जॉइन कर लेंगे और अब हम बात करेंगे कि कब हमें कोगी रोग्स जो हैं वो चैम्पिनशिप मैच के नदर देखने को मिलेंगे रोमेल रेंस के खिलाफ जब से कोगी रोग्स ने अपना WWE के अंदर रिकरेंड है तब से सीज के रूमर्स बहुत ज्यादा आ रहे हैं कि कोगी रोग ही वो सुपसकार होंगे जो के रोमे रेंज के इस इतने लंबे कायकल रेंड को एंग करेंगे वैसे जो भी स्कार्टिंग रूमर्स यह हैं कि WWE इस वकत रोमे रेंज से नेक्स के एर की रेसल मेनिया से पहले तक तो कायकल यानि के दोनों कायकल जो के युनिवर्सल चैंपिंशिप और WWE चैंपिंशिप रोमे रेंज के पास रहेंगे तो WWE का कोई ऐसा इरादा नहीं है कि वो रोमे रेंज से अगले साल की रेसल मेनिया से पहले पहले तक यह चैंपिंशिप लेंगे वो जस तरीके से अपने स्कॉवार को राख पहले हैं। जिस्तरीके से स्कॉप कोंप्र लेकर रेक्शन दे रहा है। अधिर कोई रोग को एथ तोला है यह है, स्कॉप्रग मत्स्माप्रवत INTERPOL फिशर का रेक्शन दे रहा है, माझनाँ चॉपर हो,'s कोई रोगो ऑक्स के मैच देख रहे को बिले क्योंके कोडी रोग जो है वो मगना एक टॉक पर एक टॉप सुपसकार है नंबर वन है और जैसे कि स्मैक डाउं के पर रोमे रोमे रेंस जो है वो और यूनिवर्सल चैंपिंशिप दोनों ही चैंपिंशिप है लेकर उनका फोकस जो है वह जादा स् पेसे कि जब रोमे रेंस रोग और फिर जाने के बाद रोग एपिसोड के आये थे तो रोमे रेंस ने कोडी रोड का साइन भार ता वहाँ पर इस चीज से जो हीड थी वो और जादा क्रियर कोई थी क्योंके कोडी रोग जो है वो भी उनिवर्सल चैंपिंशिप की अंग स सुपरस्कार के दर्मयान एक सिंगल मैच लाजमी देखने को मिलेगा और अगर गबली गबली का प्लैन इसी साल इस मैच को करवाने का है रोमें रेंज और कोडी रूट्स के दर्मयान तो मेरे खाल से समर स्लैम को थाउजंग कोई की उसे बड़ा पेपर व्यू के पास और कोई नहीं होगा जहां वही एक मेन इवैंक और जबरदस मैच वह भूक कर सके और अब इसके बाद हम बात करेंगे आज के अपनी फाइनल स्कॉरी के अपर और ये स्कॉरी रिलेकर है फॉर्मर डॉली वी टुटाइम इवाज चैंपियन से और ये कोई और नहीं बलके पेज है जैसे के आपनों को पता हुआ कि क्यू थाउजंग के अंदर पेज ने रेसल मेनिया के बाद अपनी रिकार्मेंट को अनाउंस किया था उनकी नेक के अंदर इस्यू था सेम तरह का इश्व जिस तरह का गैनियल ब्राइन को था से पेले सकॉन को वास्ट को था और एज्ज को था और जिसकी वज़जा से इन तीनों सुपरसकार्ड्ड ने अपनी रिकार्मेंट अचैंपनाउंस की थी पेज को भी इसी तरह की नेक के अंदर इंजूरी हुई थी लेक 2017 के अंदर और फिर उसके बाद 2018 रिसलमेनिया 34 के बाद पेज ने अपनी रिकार्मेंक अनाउस की थी एक्जेक्ली रॉफ कर रिसलमेनिया के बाद तो अब जिस तरह के रूमर्स आ रहे हैं के पेज बार बार हिंग भी का रही है कि वो रिकार्मेन कर सकते हैं लेकिन अभी रिसेंक्ली कुछ इस तरह हुआ है के व्वी ने पेज को अपने एक्टिव रॉफ के रॉसकर के उपर उनको दुबारा से एड़ कर लिए अगर आप लोग व्वी वेबसाइक पर जाकर लेखें तो पेज वो आपको एक रॉफ की सुपरसकार जो एक्टिव सुपरसकार के लिस्क है पेज का नाम वहां पर शोग हो रहा है तो इससे क्या गॉफ कर रही है क्योंकि आप लोगों को पता हो कि पेज ने रिकायर होने के बाद स्मैक डाउन की मैनेजर का रोल अदा किया था स्मैक डाउन के वपर लेकिन अभी तो पेज गबली गबली के अंदर आ ही नहीं रही काफी रिकायम से तो फिर अगर उनको गबली गबली उने एक्किव रॉसकर के अदर दोबारा से आइक कर दिये तो काई ने केंग गबली ई भी जो है वो इस चीज़ को हिंक करिये कि पेज जो है वो आने वाले रिकायम के अंदर अपना रिकायन कर सकती है अलाकर इस साल पेज ने अपना रिकरन कीज भी किया था कि जैसे वो इस साल के रॉयल रंबल के अपना रिकरन करेंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ बारहल दोस्तो पेज या फिर ब्रेवारंक के रिकरन के हवादे से मुझे जो ऐसी मुझीड कोई रबगेक मिलेगी और मैं आप लोगे साथ इस चैनल के अपर बबगेक शेयर करता हूँगा मिलता हूँ आप लोगे से अपने अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड बाई मिलता हूँ झाल